हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन समग्र शिक्षा अभियान के तहत शिक्षक भर्ती का एक नया एडवर्टीजमेंट जारी कर दिया गया है। 291 पोस्ट रहने वाली है। प्राइमरी स्कूल टीचर की 153 vacancy जारी की गई है और इसके साथ में जो है 138 138 vacancy upper primary school teacher की जारी की गई है। आपने किसी भी स्ट्रीम से ग्रेजुएशन किया है, बीए, बीकॉम, बीएससी किया है, साथ में आपने बीएड किया है या फिर ट्वेल्थ के साथ में आपने बीटीसी किया है, डीएलएड किया है, डीएड किया है या बीएसटीसी किया है, बिल्कुल आप लोग आवेदन कर सकते हैं। किसी भी राज्य के जो अभ्यर्थी हैं अगर आवेदन करना चाहेंगे तो यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। कोई भी इंटरव्यू नहीं होगा, यहाँ पर जो है एग्जाम भी नहीं होगा और ना ही जो है आप लोगों की कोई फीस लगने वाली है। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले जो है नंबर ऑफ पोस्ट, क्वालिफिकेशन और एज, ये चीजें हम देख लेते हैं। प्राइमरी स्कूल टीचर के लिए अगर आप आवेदन करना चाहेंगे तो ट्वेल्थ के साथ में दो साल का डिप्लोमा ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन, जिस भी नाम से जाना जाता हो, आप किसी भी राज्य के कैंडिडेट हैं, अगर आपकी ये क्वालिफिकेशन है या फिर आपने ग्रेजुएशन के साथ में दो साल का डिप्लोमा किया है और ग्रेजुएशन के साथ में अगर आपने बीएड किया है तो प्राइमरी स्कूल टीचर के लिए बिल्कुल यहाँ पर 153 पोस्ट के लिए आप आवेदन कर सकते हैं। 30 साल से अधिक जो है आपकी उम्र नहीं होनी चाहिए। साथ में आपका जो है टेट क्वालिफाई भी होना जरूरी होगा। आपके राज्य का टेट, सी टेट, जो भी टेट आपने क्वालिफाई कर रखा है, बिल्कुल आप लोग यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर the candidate should have passed the teacher eligibility test conducted by central government. Central government के द्वारा सी टेट करवाया जाता है, आपने सी टेट क्वालिफाई कर रखा हो या फिर any state government of India, आपके राज्य का टेट, बिल्कुल यहाँ पर आप अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद अपर प्राइमरी स्कूल टीचर के लिए अगर आवेदन करना चाहेंगे तो 138 पोस्ट के लिए ग्रेजुएशन बीए, बीएससी या बीकॉम के साथ में और डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन वाले या फिर बीएड वाले, ठीक है, बीएड अगर आपने कर रखा है या बीए बीएड कर रखा है, बीएससी बीएड या बीकॉम बीएड, जो भी आपने यहाँ पर कर रखा है और किसी भी राज्य का जो है टेट क्वालिफाई होना चाहिए। यहाँ पर जो है डिटेल ऑफ वैकेंसीज दी हुई है जिसे आपको समझना बेहद जरूरी है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर जैसे प्राइमरी सेक्शन के लिए अगर आप प्राइमरी स्कूल टीचर के लिए अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो सभी सब्जेक्ट की vacancy है, लेकिन नंबर ऑफ vacancy आप देखें जैसे 120 vacancy है तो यहाँ पर इंग्लिश की है ये vacancy और केवल इंग्लिश मीडियम पढ़े हुए कैंडिडेट ही जो है इन vacancy के लिए अप्लाई कर पाएंगे। अगर आप हिंदी मीडियम से पढ़ाई कर रखी है आपने, आपका माध्यम हिंदी था, तो यहाँ पर केवल 25 vacancy है, इसके लिए आप आवेदन करेंगे। फॉर्म में ये जरूर आप लिखेंगे किस मीडियम से आपने पढ़ाई की है।
अपर प्राइमरी स्कूल के लिए अगर आप आवेदन करना चाहेंगे तो इंग्लिश मीडियम के जो कैंडिडेट हैं तो इंग्लिश में 43 vacancy है, साइंस एंड मैथ में 40, सोशल साइंस में 27 vacancy है। हिंदी मीडियम जो कैंडिडेट है वो केवल इंग्लिश की पाँच vacancy है, साइंस एंड मैथ की पाँच है, बस यही दो सब्जेक्ट है। ठीक है, हिंदी मीडियम पास कैंडिडेट के लिए केवल दो ही सब्जेक्ट है। नेक्स्ट मराठी अगर किसी भी कैंडिडेट का है तो इंग्लिश में दो है, साइंस मैथ में दस है, सोशल साइंस में छह vacancy है। इस तरीके से 138 vacancy है अपर प्राइमरी स्कूल टीचर की। तो ये आपको ध्यान में रखना है। फॉर्म में अगर आप लिखेंगे तो इंग्लिश मीडियम के कैंडिडेट केवल जो है जो यहाँ पर सब्जेक्ट दिए हुए हैं इसी में अप्लाई कर सकते हैं और हिंदी मीडियम वाले हिंदी मीडियम के जो सब्जेक्ट दिए हैं उसी में अप्लाई कर सकते हैं। ये आपके जो है क्लियर हुआ होगा। फॉर्म नीचे दिया हुआ है जिसे मैं आप लोगों को दिखा दूँगी vacancy कहाँ से जारी की गई है, इसे आप देख लें। UT administration of Dadra and Nagar Haveli and Daman Diu. यहाँ से पहले भी vacancy आई थी समग्र शिक्षा के तहत, वो vacancy बिल्कुल परमानेंट vacancy थी। ठीक है, तो जैसे कि आप देखते हैं कि पहले जो है वो परमानेंट vacancy आती है और अगर सीट खाली रह जाती है तो ये कॉन्ट्रैक्ट बेस पर vacancy निकाल देते हैं। तो अभी जो है purely short term contract base पर vacancy है गवर्नमेंट स्कूल की है, और जिसमें ट्वेंटी थ्री थाउजेंड जो है यहाँ पर सैलरी प्राइमरी में या फिर अपर प्राइमरी स्कूल टीचर के लिए यहाँ पर दी जाएगी। तो परमानेंट भी जो है वो बाद में कर दिए जाते हैं। यहाँ पर जो है फिलहाल अभी कुछ दिनों पहले ही वन मंथ ही हुआ होगा जो मैंने ये वीडियो बनाया था जब परमानेंट vacancy की बात यहाँ से की गई थी। अभी जो है ये कॉन्ट्रैक्ट बेस पर vacancy है, तो आप देख लें अगर आप कुछ टाइम के लिए यहाँ पर एक साल के लिए अगर आप काम करना चाहते हैं, ट्वेंटी थ्री थाउजेंड सैलरी है तो आप यहाँ पर काम कर सकते हैं। और परमानेंट टीचर्स जो है उनका सिलेक्शन हो चुका है फिलहाल, और कुछ सीटें जो बाकी हैं इस वजह से ये vacancy निकाल दी गई है। तो कैसे जो है आवेदन करना है तो ये आप देख लें, 6 मार्च 2024 last date रहेगी अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो। एड्रेस है department of education, Lekha Bhavan, 66 KV road, Amli Silvassa, room number 312 DNH, या फिर directorate of education Shiksha Sadan behind collectorate Moti Daman. ठीक है, ये एड्रेस रहेगा और फॉर्म आप लोगों को नीचे मिल जाएगा, ये आप देख सकते हैं फॉर्म ये रहा, इसे आप लोगों को डाउनलोड करना है, फिल करना है। यहाँ पर जो है प्राइमरी सेक्शन मीडियम ये आप लिखें, ठीक है, आ, हिंदी मीडियम से है, अगर आप इंग्लिश मीडियम से है ये आपको लिखना है। जैसे कोई candidate upper primary school teacher के लिए आवेदन करना चाहता है तो इस पर पहले क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पर आप इंग्लिश मीडियम से पढ़े हैं या हिंदी मीडियम से पढ़े हैं तो ये आपको लिख देना है। यहाँ पर किस सब्जेक्ट के लिए है तो vacancy में मैंने आप लोगों को दिखा दिया है, जिस भी सब्जेक्ट की vacancy आई है और वो आपका सब्जेक्ट है तो आप यहाँ लिख देंगे। बाकी जो है वो बिल्कुल नॉर्मल फॉर्म है और आप लोगों को फिल करना है। ठीक है, Candidate should attach supported document. कौन कौन से डॉक्यूमेंट आप लोगों को लगाने हैं? तो living certificate, graduation, post graduation, professional qualification आपने क्या किया हुआ है, डीएड, बीएड, बीलेड, डीलेड, ठीक है, बीटीसी। उसके बाद अगर अनुभव है, इफ़ एप्लीकेबल, अगर अनुभव है तो लगा दे, वैसे अनुभव तो नहीं चाहिए। टेट result बिल्कुल लगाना है, किसी भी राज्य का टेट क्लियर है वो बिल्कुल आप लोग को लगाना है। उसके बाद एसएससी मार्कशीट है, हाई स्कूल की मार्कशीट है, यानी टेंथ ट्वेल्थ की, ग्रेजुएशन की, पोस्ट ग्रेजुएशन की, डिग्री मार्कशीट दोनों ही लगानी होगी। और कास्ट सर्टिफिकेट, यहाँ पर एज लिमिट थर्टी ईयर है और अगर एज में रिलैक्सेशन जो है यहाँ पर दिया जा रहा है तो कास्ट सर्टिफिकेट जो है वो आपको लगाना होगा, ठीक है। और बाद में जो है आप लोगों को सिग्नेचर कर देना है। लास्ट में ये जो है फॉर ऑफिस यूज ओनली, आपके लिए नहीं है, तो ये आपको करना होगा। अपर एज लिमिट जो है यहाँ पर आप देखें नॉट एक्सीडिंग थर्टी ईयर, तो सेंट्रल गवर्नमेंट के नियमों के अनुसार जो भी अपर एज लिमिट यानी कि आयु में जो छूट होती है तो वो बिल्कुल आप लोगों को दी जाती है कैटेगरी वाइज। तो ये आप देख लें, आप लोगों को जो है ये नोटिफिकेशन कहाँ से मिलेगा, फॉर्म कहाँ से मिलेगा। सबसे पहले मेन वेबसाइट पर आना है आप लोगों को। मेन वेबसाइट पर जैसे ही आप लोग आते हैं तो उसके बाद नीचे आपको यहाँ पर job एंड vacancy नजर आएगा, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। सेकंड नंबर पर, सॉरी थर्ड नंबर पर लिखा है directorate of education advertisement for the post of primary school, upper primary school purely on short term contract basis under समग्र शिक्षा। ये vacancy, इस पर जो है आप लोग क्लिक करेंगे और उसके बाद जो है आपके सामने आ, ये नोटिफिकेशन होगा। 6 मार्च जो है वो last date रहेगी। यदि कोई भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है तो बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। काफ़ी vacancy आती है, ये काफ़ी अच्छी vacancy है क्योंकि एग्जाम नहीं है, इंटरव्यू भी नहीं है और कोई भी फीस आपकी नहीं लग रही है। अपर प्राइमरी स्कूल के लिए 138 यहाँ पर पोस्ट आई हुई है, ठीक है। और बाकी जो है प्राइमरी के लिए मैंने आपको बताया 130, 153 पोस्ट है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। किसी भी राज्य की vacancy की सूचना जैसे ही पता चलती है आप लोगों को बिल्कुल वीडियो के माध्यम से बताई जाएगी। पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन यूट्यूब की तरफ से समय पर आप लोगों को मिल सके। Thank you.